Hello students, welcome to UPCSS. Tally series का लेक्चर नंबर 48 है और आज हम इस वीडियो में tally के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं, देखिए जब भी हम tally ओपन करते हैं, आपने नोटिस किया होगा जब भी हम tally ओपन करते हैं तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो होती है एक कंपनी आपको ओपन मिलती है, कोई ना कोई एक कंपनी आपको यहाँ पर ओपन मिलती है, ठीक है। तो ये क्या है, मतलब ये कैसे ओपन होती है, बाय डिफ़ॉल्ट इसको हम कैसे सेट करें अगर चेंज करना चाहें, समझ गए ना। तो यहाँ पर हमें एक कमेंट भी आया था कि हम बाय डिफ़ॉल्ट जो कंपनी ओपन होती है उसे कैसे चेंज कर पाएंगे, ठीक है। कंपनी तो वैसे अगर हम यहाँ पर आपको दिखाएं, अल्ट के साथ एफ थ्री प्रेस करेंगे, सेलेक्ट कंपनी में जाएंगे, यहाँ पर हमारे पास दो कंपनी है, ठीक है। और दो कंपनी जो है वो कौन से एड्रेस पर है, आप यहाँ पर देखेंगे C user public tally dot A R P nine data, मतलब यहाँ पर इस लोकेशन पर ये दो कंपनियाँ हैं। और अगर हम दूसरी लोकेशन आपको दिखाएँ तो यहाँ पर डी ड्राइव में डी कॉलन स्लैश, ठीक है, tally नाम के फोल्डर के अंदर और उसके डेटा के अंदर यहाँ पर हमारे पास दो कंपनियां और हैं, कैश एस डी टू और ये टू, मतलब दो कंपनियां यहाँ पर भी हैं। और अभी हमने आपको बताया जो सी ड्राइव है वहाँ पर भी आपकी दो कंपनी हैं, समझ गए ना। तो यहाँ पर अभी करंट टाइम में जो कंपनी ओपन है ये कौन सी है, ये आपकी है, मतलब ये बाय डिफ़ॉल्ट जो एड्रेस है आपका सी यूज़र पब्लिक, ये आपका क्या है, डिफ़ॉल्ट एड्रेस ऑलरेडी सेट है। तो हम क्या चाहते हैं कि हमारा जो दूसरा एड्रेस है यानी डी ड्राइव में और tally वाले फोल्डर के अंदर और जो डेटा वाला फोल्डर है वो वाला हम यहाँ पर डिफ़ॉल्ट एड्रेस सेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पर हम इस तरह से नहीं सेट कर सकते। अब सोचें यहाँ पर हम बैक स्पेस दबाएं और इस एड्रेस को हटा करके यहाँ डाल दें, तो ऐसे अगर हम करेंगे तो टेम्परेरी, मतलब अभी के लिए, अगर हम दोबारा यहाँ पर कंपनी को यानी tally को बंद करके और फिर से ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ऑटोमेटिक फिर से वही कंपनी ओपन कर देगा कैश स्टडी वन, ठीक है। और इसकी लोकेशन क्या है, यहाँ पर देखिए लोकेशन इसकी है C user public tally E R P nine, समझ गए ना। तो यहाँ पर हम इसकी लोकेशन चेंज कैसे करेंगे, चलिए इसको देखते हैं, ठीक है। तो पहले तो यहाँ पर हम चाहें तो tally बंद कर सकते हैं या फिर ओपन रहने दे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिलहाल तो यहाँ पर हमने tally बंद कर दी है और हमारी जो tally सॉफ्टवेयर जो है वो डी ड्राइव में और tally नाम के फोल्डर में यहाँ पर इंस्टॉल है, ठीक है। tally वाले फोल्डर में यहाँ पर इंस्टॉल है। तो ये आपका मतलब ये हमारा जो है tally सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है। यहाँ पर आपको जाना है, आपका हो सकता है सी ड्राइव में इंस्टॉल हो तो आपको फिर सी ड्राइव में जाना होगा, ठीक है। हमने यहाँ पर डी ड्राइव में इंस्टॉल किया था इसलिए हम वहाँ डी गए थे, और हो सकता है कि आपका सी ड्राइव में इंस्टॉल हो, ठीक है। तो फिलहाल तो यहाँ पर हम चलते हैं tally वाले फोल्डर में और इसमें आपको हम थोड़ा सा जूम करके दिखा देते हैं लार्ज आइकन, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक ये आइकन आपको मिल जाएगा tally का, ठीक है। ये नोटपैड पर ओपन होगा। ये कॉन्फ़िगरेशन फाइल होती है tally की, इस पर आप यहाँ पर साइन देख सकते हैं, यहाँ पर सेटिंग का साइन बना हुआ है इस तरह से, समझ गए ना। तो यही वाली फाइल आपको जो है ओपन करनी है, ठीक है। इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना, नोटपैड पर ओपन हो जाएगी। इसमें आपको नीचे बढ़ना, तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो डिफ़ॉल्ट एड्रेस है, specific location of data files, इसका जो लोकेशन है वो क्या है, यहाँ पर देखिए सी यूज़र पब्लिक डॉट मतलब यहाँ पर ये वाला मतलब एड्रेस सेट है, समझ गए ना। तो यहाँ पर एड्रेस हमें क्या करना, चेंज कर देना। और ध्यान रखना है कि इसमें कोई भी छेड़खानी नहीं करनी, कहीं पर कोई स्पेस या फिर एक्स्ट्रा क्लिक ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है। हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ से सी से लेकर के और ये लास्ट तक इतना सेलेक्ट करना है और इतना सिर्फ डिलीट करना है और यहाँ पर हमें अपना एड्रेस टाइप कर देना है डी कॉलन, ठीक है। लेटर्स का कोई मतलब नहीं, आप कैपिटल रखें स्मॉल रखें, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। डी कॉलन यहाँ पर शिफ्ट के साथ, ठीक है, इस तरह से, और स्लैश ये वाला रहेगा, ध्यान रखना ये वाला स्लैश आपका नहीं होगा, ये वाला रहेगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो फोल्डर है हमारा tally और फिर डेटा, ठीक है, ये हमने यहाँ पर देखिए सेट कर दिया है इतना। और फाइनली यहाँ पर हम फाइल में जाकर के इसे सेव कर देंगे, ठीक है। फाइल में जाकर के इसे जब हम सेव करेंगे तो हमारा जो मतलब ये वाली लोकेशन है ये सेट हो जाएगी, लेकिन जो पुरानी है वो हट जाएगी। तो हम एक काम करते हैं, इसे अभी नहीं सेव करते, हम वापस से इसे ओपन करते हैं और यहाँ पर हम इसको कॉपी कर लेते हैं ताकि बाद में जो लोकेशन है वो फिर से चेंज कर पाए, वरना इतना लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसे हमने कॉपी कर लिया और एक नई नोटपैड की फाइल बना ली टेम्परेरी, ठीक है, नोटपैड, और यहाँ पर हमने पेस्ट कर लिया और इसे हमने सेव नहीं किया, बस मिनिमाइज कर दिया जस्ट। और अब यहाँ पर हम वही मतलब लिख देते हैं D colon slash tally slash data, ठीक है। अभी हमने तो कुछ नहीं किया, सिंपली यहाँ पर जहाँ पर हमारा tally सॉफ्टवेयर इंस्टॉल था वहाँ पर गए, डी ड्राइव में tally वाला फोल्डर ओपन किया और वहाँ पर एक नोटपैड की फाइल ओपन की और वहाँ पर हमने एड्रेस चेंज कर दिया जो भी हमें डिफ़ॉल्ट एड्रेस सेट करना हो, ठीक है। और उसके बाद इसे हम फाइल में जाकर के यहाँ से इसे सेव कर देंगे और इसे हम क्लोज कर देंगे। और अब यहाँ पर देखिए हम जब tally ओपन करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा एड्रेस हमने डाला था उसकी जो कंपनी होगी वो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे कैश एस डी टू ओपन हो गई है, ठीक है। और यहाँ पर अल्ट के साथ एफ थ्री प्रेस करें, सेलेक्ट कंपनी में जाएँ तो यहाँ पर आप एड्रेस भी देख सकते हैं ऊपर, यानी पाथ जो है ये आपका चेंज हो गया है, ठीक है। वापस से इसे सही करना है यानी वैसे ही करना है तो सिंपली हमें क्या करना होगा, वहीं पर जाना होगा और चलते हैं वहाँ पर हम ये, ठीक है, इस तरीके की फाइल आपको मिलेगी। यहाँ पर हमारा डी ड्राइव में tally वाले फोल्डर में है तो इसे हमने ओपन किया और वापस से हम उसे हटा देंगे। यहाँ पर हमने इतना डिलीट कर दिया और हमने ऑलरेडी एक अलग फाइल में इसे कॉपी कर रखा था, अब वहाँ से हम इसे कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। कॉपी और इसको कट कर दिया, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, और यहाँ पर इसे हमने पेस्ट कर दिया, ठीक है। और फिर से इसे हम एक बार सेव करेंगे और क्लोज कर देंगे, ठीक है, इसे भी क्लोज कर देंगे। तो ये एड्रेस यानी बाय डिफ़ॉल्ट एड्रेस आप कैसे सेट करेंगे ये पता चल गया होगा। देखिए यहाँ पर वापस से कैश एस डी वन और यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर वही एड्रेस फिर से सेट हो गया है, ठीक है। तो ये एड्रेस चेंज करना तो आ गया। अब एक छोटी सी प्रॉब्लम और होती है, देखिए प्रॉब्लम नहीं होती, एक्चुअली क्या होता है कि अगर जो देखिए tally होता है, ठीक है, tally क्या करता है बाय डिफ़ॉल्ट हमेशा जब भी आप tally कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे तो या तो वो सी ड्राइव में बाय डिफ़ॉल्ट जाएगा, अगर आप चेंज कर देते हैं तो, तो ठीक है, मान लो डी ड्राइव में चेंज कर दिया, डी ड्राइव में tally इंस्टॉल हो जाएगी, ठीक है, लेकिन ये तो चेंज करने पर होगी, बाय डिफ़ॉल्ट सी होता है। और अगर tally में कंपनी में कोई भी एडिटिंग करते हैं, समझ गए ना, tally में कंपनी में अगर कोई भी एडिटिंग करते हैं, जैसे यहाँ पर अभी ये कैश स्टडी वन है, ठीक है, इसमें हम क्या करते हैं अल्ट के साथ एफ थ्री और यहाँ पर हम चलते हैं अल्टर में, और अल्टर में जाकर के यहाँ पर हम कोई भी चेंजेस करते हैं, नेम चेंज करते हैं, फाइनेंशियल ईयर बदलते हैं, कुछ भी यहाँ पर चेंजेस करेंगे तो tally क्या करता है कि एक नई मतलब वो कंपनी जो है अल्टर तो कर देता है, यानी एडिट तो कर देता है जो भी चेंजेस किए हैं, लेकिन उसका एड्रेस अगर डी ड्राइव सेट है या कोई और सेट है तो उसको बाय डिफॉल्ट सी पे ले चला जाता है, मतलब सी पर सेट कर देता है, समझ गए ना। तो हमने आ, शायद कैश स्टडी टू या कैश स्टडी थ्री में हमने एक कंपनी एडिट की थी, जिससे क्या हुआ था कि वो कंपनी पहले हमने डी ड्राइव पे बनाई थी, लेकिन जब हमने एडिट किया तो वो ऑटोमेटिक सी ड्राइव पे चली गई थी, ठीक है। यही प्रॉब्लम एक स्टूडेंट में भी हुई थी, तो उसको हमने हालांकि कमेंट करके बता दिया था। तो आई थिंक समझ गए होंगे जो एड्रेस का खेल है वो क्या है, ठीक है। हम बाय डिफ़ॉल्ट भी एड्रेस सेट कर सकते हैं, और अगर कभी भी अगर हमारी कोई कंपनी ऑलरेडी डी ड्राइव में बनी है, यानी डी ड्राइव में क्रिएट है या किसी अदर लोकेशन पर, और अगर उसमें हम अल्ट्रेशन करते हैं यानी कोई भी चेंजेस करते हैं, तो उस कंडीशन में वो जो कंपनी होगी उसकी लोकेशन चेंज हो जाएगी, वो सी ड्राइव पर चली जाएगी, समझ गए ना। आई थिंक समझ गए होंगे। चलिए तो ये तो हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आपने देखा होगा कि कंपनी है हमारी, ठीक है, ये कंपनी है और एक कंपनी का फाइनेंशियल ईयर पूरा कंप्लीट हो गया। तो हम क्या करते हैं, फिर उसके बाद जब अगला फाइनेंशियल ईयर आता है तो हम एक नई कंपनी बनाते हैं, ठीक है। और इस तरह से अगर आप देखें तो आपको में क्या हो जाती है, मतलब एक एक करके अगर पाँच साल आपने बिजनेस किया तो आपके कंप्यूटर में यानी tally में पाँच कंपनियाँ बन जाएंगी, ठीक है। तो हम क्या चाहते हैं कि जो पिछली चार कंपनी है या पिछली दो कंपनी है उनका हम backup बना करके सुरक्षित किसी सीडी या पेन ड्राइव में रख लें, उन कंपनी का backup बना के, समझ गए ना, ताकि अगर बाई चांस यहाँ कंप्यूटर में कोई प्रॉब्लम होती है, डिलीट हो जाती है कंपनियाँ या कुछ भी, तो वहाँ से हम उसे restore कर सकें, ठीक है। तो कुल मिला के अगर कंपनी का backup बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो कैसे बनाएंगे चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आपको कंपनी सबसे पहले तो ओपन कर लेनी है, मतलब जिस कंपनी का भी backup बनाना है। वैसे ओपन नहीं भी करेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, आपको सीधे चले जाना है यहाँ पर कंपनी इन्फो में, अल्टर के साथ एफ थ्री प्रेस करना है और कंपनी इन्फो में जाने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली backup के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। backup पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो चीज़ें मांग रहा है, देखिए सोर्स और डेस्टिनेशन। सोर्स और डेस्टिनेशन का मतलब क्या होता है, सोर्स का मतलब ये होता है कि आप जिन कंपनियों का backup बनाना चाहते हैं उनका सोर्स क्या है, यानी वो कंपनियां ऑलरेडी कहां पर बनी हुई हैं। तो हमारी जो मतलब जिस कंपनी का हमें backup बनाना है वो जो कंपनी है वो सी यूज़र पब्लिक इस वाले एड्रेस पर है, समझ गए ना, सोर्स पर। और कंपनी का जब backup बन जाएगा, मतलब अभी हम जब बनाएंगे backup बनेगा, बनने के बाद में वो फाइलें कहाँ पर आपको स्टोर करनी है, मतलब कौन से पाथ पे यानी कौन से एड्रेस पे स्टोर करनी है, तो वो होता है डेस्टिनेशन। समझ गए होंगे आई थिंक, समझ गए। डेस्टिनेशन का मतलब यानी जहां पर पहुंचाना है, सोर्स का मतलब जहां से उठाना है, ठीक है। तो सोर्स यानी इस एड्रेस से हमें कंपनी उठानी है और डेस्टिनेशन इस एड्रेस पे कंपनी को पहुंचा देना है, ठीक है, backup बनाने के बाद में। तो वही चीज़ यहाँ पर डाली जाती है। तो सोर्स में तो हम वही डालेंगे जहाँ पर हमारी कंपनी ऑलरेडी क्रिएट है। डेस्टिनेशन में हम जो चाहें वो डाल सकते हैं, मतलब जहाँ पर हम फाइल बनाना चाहते हैं, फाइल सेव करना चाहते हैं, यानी उसका backup फाइल, ठीक है। तो हम यहाँ पर डी ड्राइव में यूपी नाम का एक फोल्डर है, ठीक है, डी ड्राइव में एक यूपी नाम का फोल्डर है, आपको हमने दिखाया था अभी। देखिए यहाँ पर दिस पीसी में डी ड्राइव में एक यूपी नाम का फोल्डर है, इसी के अंदर हम backup लेना चाहते हैं, तो हमने फोल्डर ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है और यहाँ पर हमने डी कॉलन स्लैश यूपी डाला, ठीक है, उस फोल्डर का नाम, और एंटर करेंगे तो यहाँ पर देखिए दो कंपनियाँ बता रहा है, मतलब इस C user public tally dot E R P nine data में इस एड्रेस पर दो कंपनियाँ क्रिएट हैं और उन दोनों में से आप कौन सी कंपनी का backup बनाना चाहते हैं वो चीज़ आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। मान लेते हैं यहाँ पर हम कैश एस डी थ्री का backup बनाना है तो इस पर हम एंटर कर देंगे तो यहाँ पर उसका backup इस तरह से बन जाएगा। और यहाँ पर एक और बची, अगर इसका भी आप backup बनाना चाहते हैं, एक साथ तीन चार पाँच कंपनियों का backup बनाना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं। तो मान लेते हैं इसको भी हम बना लेते हैं, इसका भी backup, तो एंटर करेंगे तो इसका भी backup बन जाएगा। इस एड्रेस पर दो ही कंपनियां, इसलिए यहाँ पर दो आ गई। अगर आपके पास पाँच होती तो आप पाँच का डेटा मतलब backup ले सकते थे, या फिर पाँच में से दो या फिर तीन, जो भी जितना भी चाहते हैं। लास्ट में आपको फाइनल यहाँ पर एंड ऑफ लिस्ट करना होता है और एक्सेप्ट करना होता है, ठीक है, और आपका जो backup है वो बन जाता है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर हम दिखाएं दिस पीसी में डी ड्राइव में यूपी नाम के फोल्डर में देखिए यहाँ पर ये दो रार फाइलें आ चुकी हैं, ठीक है, जिप फाइलें हैं। तो ये डेटा आपका backup हो चुका है। आप चाहें तो इस फोल्डर को पेन ड्राइव में या कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। और जब वापस से tally में इसे फिर से री, मतलब restore करना हो, backup तो हम हमने बना लिया, अब अगर कभी ज़रूरत पड़ती है restore करने की, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम क्या करते हैं कि ये दोनों कंपनियाँ डिलीट कर देते हैं, ठीक है, कैश एस डी वन और कैश एस डी थ्री दोनों डिलीट करते हैं। क्यों? क्योंकि हमने backup तो बना ही रखा है ऑलरेडी, ठीक है। तो यहाँ पर हम डिलीट भी कर सकते हैं। तो यहाँ डिलीट करने के लिए आपको अल्ट के साथ एफ थ्री और यहाँ पर आपको जाना है अल्टर में, ठीक है, अल्ट और यहाँ पर कैश एस डी वन अल्ट के साथ डी और यहाँ पर ये डिलीट हो गई, ठीक है। कंपनियाँ डिलीट करना आपको आता है, हमने बताया था। और कैश एस डी थ्री वाली जो है इसको भी हम डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के लिए पहले आपको उस कंपनी को खोलना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पर डिलीट कर देंगे, ठीक है, ये डिलीट हो गई। अभी यहाँ पर देखिए सेलेक्ट कंपनी में जाते हैं तो इस एड्रेस पर कोई भी कंपनी नहीं है, ठीक है, कैश एस डी वन और थ्री वाली। अब हम क्या करते हैं, restore करते हैं। तो restore करने के लिए आपको सिंपली restore पर जाना है और सेम वही चीज़ देखिए अब की बार यहाँ पर क्या हुआ, अब की बार यहाँ पर यह हुआ है डेस्टिनेशन, मतलब देखिए सोर्स अब की बार हमारा क्या होगा, अब की बार जो सोर्स है वो है डी यू पी। क्यों? क्योंकि अब की बार जो हम डेटा यानी restore जहाँ से कर रहे हैं वो कंपनी हमारी कहाँ स्टोर है, डी ड्राइव में और यूपी वाले फोल्डर में, ठीक है। और डेस्टिनेशन मतलब रखना कहाँ पर है, तो हमें रखना है सी यूज़र पब्लिक, या फिर आप चाहें तो एड्रेस चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चेंज करने के लिए आपको यहाँ पर बैक स्पेस बटन प्रेस करना है और फिर से बैक स्पेस, डेस्टिनेशन बदलना चाहते हैं डेस्टिनेशन बदल दीजिए, और अगर सोर्स बदलना चाहते हैं, लेकिन सोर्स तो नहीं बदल सकते, सोर्स का मतलब जहाँ पर आपकी जो कंपनी है वो है उसका एड्रेस पड़ता है, ठीक है। तो हमारी यहाँ पर डी और यूपी में है तो हम यहाँ पर डी और यूपी वाला लगा दिया फोल्डर, समझ गए ना। और अगर आप कहीं आपकी आपने कहीं और backup बनाया है तो उसका एड्रेस यहाँ पर पड़ेगा, सिंपल। और फिर उसके बाद एंटर करेंगे तो यहाँ पर साइड में दिखाएगा कि इस सोर्स पर यानी इस जगह पर आपकी दो कंपनियां हैं, उनमें से किसको restore करना है। तो यहाँ पर हम कैश स्टडी थ्री को restore करना चाहते हैं, तो यहाँ पर हमने इस पर एंटर किया और अगर वन को भी restore करना है तो यहाँ पर वन को भी सेलेक्ट कर लेंगे, या नहीं करना है तो यहाँ से हम एंड ऑफ लिस्ट कर देंगे। फिलहाल तो यहाँ पर हम इसे भी restore कर लेते हैं और फाइनली यहाँ पर इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर अगर आप जाके सेलेक्ट कंपनी में देखेंगे तो उसी एड्रेस पर यानी सी यूज़र वाले में दोनों कंपनियां हैं और दोनों कंपनियां हम कोई भी कंपनी खोल के चेक करेंगे आपको एज इट इज़ पूरा सारा मटेरियल मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रायल बैलेंस एक अप्रैल से पूरा एक मार्च तक है, जो हमने अभी भी मतलब पिछले वीडियो में कैश स्टडी थ्री को कंप्लीट किया था, ठीक है। इन्वेंट्री मैनेजमेंट विद जीएसटी पर काम किया था, वही कंपनी है, आपको पता होगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर backup और restore दो चीज़ें तो समझ में आ गई, ठीक है। backup करना, tally का backup बनाना और उसे restore करना, ठीक है, बहुत ही सिंपल था। और उसके बाद है यहाँ पर एक ऑप्शन और है स्प्लिट कंपनी डेटा, ठीक है। स्प्लिट कंपनी डेटा का मतलब क्या होता है, अगर आप किसी कंपनी को स्प्लिट करना चाहते हैं, जैसे मान लेते हैं कैश स्टडी थ्री का जो फाइनेंशियल ईयर है वो कंप्लीट हो चुका है, कहाँ से कहाँ तक, एक अप्रैल से लेकर के और कहाँ तक आपका इकतीस मार्च तक, समझ गया ना, इकतीस मार्च तक, यानी पूरा टोटल कितने महीने, बारह महीने। और बारह महीने का जो डेटा है वो सिर्फ एक ही कंपनी पर है। अब हम क्या करना चाहते हैं, इसे स्प्लिट करना है। मान लेते हैं किसी वजह से स्प्लिट करना है, हम चाहते हैं कि छः महीने का जो डेटा है वो एक कंपनी पर रहे और छः महीने का जो डेटा है वो दूसरी कंपनी पर रहे, समझ गए ना। हो सकता है किसी को हम शेयर करना चाहते हो, हो सकता है किसी ने आपसे ये कहा हो कि अप्रैल से लेकर के और सितंबर तक का जो छः महीने का डेटा है वो हमें चेक करना है, वो आप हमें भेजिए, और पूरी कंपनी आप नहीं भेजना चाहते, मतलब पूरा बारह महीने का डेटा नहीं भेजना चाहते, तो आप स्प्लिट कर सकते हैं। ये फिर सितंबर के बाद मार्च तक का, आई थिंक समझ गए होंगे। तो फिलहाल और यहाँ पर हम स्प्लिट कंपनी डेटा का यूज करते हैं, ठीक है। स्प्लिट कंपनी डेटा से हम कंपनी का जो डेटा है वो दो टुकड़ों में बांट सकते हैं। तो यहाँ पर हम स्प्लिट कंपनी डेटा में चलते हैं और यहाँ से हम सेलेक्ट कंपनी में जाएंगे। सेलेक्ट कंपनी में यहाँ पर कौन सी कंपनी तोड़नी है, तो यहाँ पर हमें कैश स्टडी थ्री और एंटर करेंगे। यहाँ पर स्प्लिट फ्रॉम मतलब कहाँ से तोड़ना है, अप्रैल से लेकर के सितंबर तक छः महीने होते हैं, तो क्या आप बराबर बराबर तोड़ना चाहते हैं या फिर अप्रैल मई जून मतलब तीन महीने अलग और बाकी के जो नौ महीने हैं वो अलग करना चाहते हैं। तो जहां से भी आपको स्प्लिट करना है वो डेट यहाँ पर आपको डालनी है, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए हम सितंबर रखते हैं या फिर मान लेते हैं मई और जून, हमें एक जून से तोड़ना है, तो यहाँ पर एक माइनस और जून जे कैपिटल यू एन इस तरह से एक जून, और यहाँ पर इसका जो फाइनेंशियल ईयर था वो कौन सा था, वो आपका था 2017, ठीक है, और एंटर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए आप ये एक जून से जो डेटा है वो स्प्लिट हो जाएगा और जो कंपनी होंगी उनके नेम क्या होंगे। देखिए जो फर्स्ट कंपनी होगी उसका नाम होगा कैश स्टडी थ्री 2017 टू 18 और ये भी साथ में लिखा होगा फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2007, सॉरी 17, ठीक है। और जो दूसरी कंपनी होगी उसमें भी वही सेम चीज़ होगी, बस लास्ट में यहाँ पर लिखा होगा फ्रॉम एक जून, मतलब ये जून से डेटा आगे आएगा दूसरी बार में, ठीक है। तो अप्रैल और मई, ठीक है, एक कंपनी में मतलब दो मंथ होंगे और बाकी एक कंपनी में आपके दस मंथ होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम स्प्लिट करते हैं, बहुत ही सिंपल था, बस हमें यहाँ पर बताना था कि कहाँ से यानी कौन से डेट से स्प्लिट करना है, और यस कर देंगे, यस कर देंगे तो आपकी जो दोनों कंपनी है वो स्प्लिट हो जाएंगी। देखिए स्प्लिट हो रही हैं, इसमें थोड़ा टाइम लगता है कुछ सेकेंड का।
और यहाँ पर देखिए जो कंपनी का डेटा है वो टूट चुका है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और, ओरिजिनल कंपनी जो होती है, यानी हमने कैश स्टडी थ्री को क्या किया था, दो टुकड़ों में बांट दिया था। तो जो ओरिजिनल कंपनी थी वो भी आपकी है। यहाँ पर अगर हम आपको अल्टर एफ थ्री और सेलेक्ट कंपनी में दिखाएं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ओरिजिनल कंपनी थी वो तो पूरी बारह महीने की एक ही पर है, उसके मतलब दो पार्ट जो हुए हैं वो दूसरी कंपनी बन के आई है, नई कंपनी बनी है, ठीक है। इसमें एक अप्रैल से और यहाँ पर एक जून से है, समझ गए ना। तो ये यहाँ पर टूट चुकी है। अब इसमें जो भी आपको ओपन करना है वो आप ओपन कर सकते हैं। जैसे हम इसको देखना चाहते हैं तो यहाँ पर इसको हमने ओपन कर लिया है और अब हम चलते हैं डिस्प्ले में और डे बुक में। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक जून से सीधे एंट्री है, ठीक है। अब यहाँ पर आप सोचें कि यहाँ पर हम अप्रैल की देखें, एक माइनस चार, ठीक है, एक अप्रैल, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक अप्रैल पे कोई भी एंट्री नहीं है, ठीक है। इसी तरह से अगर यहाँ पर हम फिर से सेलेक्ट कंपनी और यहाँ पर हम ये वाले ओपन करते हैं आपकी बार और इसमें चलते हैं डिस्प्ले डे बुक, तो यहाँ पर आप देखेंगे अप्रैल और मई और सोचे जून यहाँ पर सेट करें एक छः, तो यहाँ पर आप देखेंगे जून में कोई एंट्री नहीं है, समझ गए होंगे आई थिंक। तो यहाँ पर हमने कंपनी इन्फो में जो है backup और restore समझ लिया, स्प्लिट कंपनी समझ लिया है। बाकी यहाँ पर हम सेलेक्ट और सेट कंपनी, क्रिएट कंपनी पता है, अल्टर से भी क्या होता है पता चल गया है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन हमारे बच्चे हैं, सिक्योरिटी कंट्रोल और चेंज टैली वॉल्ट, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में ये देखिए, ये दोनों जो ऑप्शन होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि अभी तक हमने टैली जो हमारी कंपनी थी टैली में, उस पर हमने पासवर्ड डालना नहीं सीखा है, ठीक है। पासवर्ड वगैरह कैसे डालते हैं तो वो सारी चीज़ें जो हम अगली वीडियो में देखेंगे। उसमें हम चेंज टैली वॉल्ट को भी देखेंगे, ये सिंपल पासवर्ड होता है, और सिक्योरिटी कंट्रोल को भी देखेंगे जो कि काफ़ी एडवांस सिक्योरिटी कंट्रोल होता है। तो अगले वाले वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, और अगली वीडियो में जो है हम सिक्योरिटी कंट्रोल और चेंज टैली वॉल्ट को पढ़ेंगे, ठीक है। तो okay, so thanks for watching this video.